राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने सेना दिवस पर सैनिकों को बधाई दी है। श्री कोविंद ने एक ट्वीट में कहा है कि राष्ट्र की सुरक्षा सुनिश्चित रखने में सेना की महत्वपूर्ण भूमिका रही है। भारतीय सेना ने सीमा की रक्षा और शांति बनाए रखने में अतुलनीय साहस, शौर्य और त्याग का परिचय दिया है। वहीं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सेना दिवस पर विशेषकर देश के बहादुर सैनिकों, सेवानिवृत्त योद्धाओं और उनके परिवारों को शुभकामनाएँ दी हैं। श्री मोदी ने एक ट्वीट में कहा कि भारतीय सेना अपने साहस, शौर्य और पेशेवर कौशल के लिए जानी जाती है। उन्होंने कहा कि राष्ट्र की सुरक्षा के प्रति सेना के अमूल्य योगदान की अभिव्यक्ति के लिए शब्द अपर्याप्त हैं। प्रधानमंत्री ने कहा कि सेना के जवान मानवीय संकट और प्राकृतिक आपदाओं के दौरान लोगों की सेवा में हमेशा आगे रहे हैं। श्री मोदी ने कहा कि शांति रक्षा मिशनों में भी भारतीय सेना के योगदान पर देश को गर्व है। राज्यपाल अनुसुईया उइके ने थल सेना दिवस के अवसर पर ट्वीट कर बधाई दी है और कहा है कि भारत की सीमाओं को सुरक्षित बना हमारे सैनिक देश को प्रगति के मार्ग पर सतत गतिमान रखते हैं। देश उनकी सेवाओं का सदैव ऋणी रहेगा। वहीं मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने भारतीय सेना के जवानों, अधिकारियों सहित सभी देशवासियों को सेना दिवस के अवसर पर बधाई और शुभकामनाएँ दी हैं। मुख्यमंत्री ने अपने शुभकामना संदेश में कहा है कि शांति, युद्धकाल और संकट के समय में जवान हमारी सुरक्षा, राहत और बचाव का कार्य करते हैं। अपने अदम्य साहस और वीरता से माँ भारती की रक्षा में सदैव समर्पित वीर सपूतों का पूरा देश अभिनंदन करता है। उन्होंने कहा है कि भारतीय सेना के अमूल्य योगदान को कभी भुलाया नहीं जा सकता। उनकी निस्वार्थ सेवा के लिए हम सब सेना के जवानों के सदैव ऋणी रहेंगे।